तो हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे the last man of earth series के Season 2 episode 1 and 2 के बारे में। तो शुरुआत में ही हमें एक एस्ट्रोनॉट माइक मिलर को दिखाया गया है। वह और कोई नहीं बल्कि हमारे Tandy का बड़ा भाई है। दूसरी तरफ हम शहर के चारों ओर एक विशाल लड़ाकू विमान को आते हुए देख सकते हैं, जबकि वह एक सुपरमार्केट में एक शॉपिंग कार्ट को टकराते हुए रुकता है। बाद में कैरल सुपरमार्केट की तरफ बढ़ने लगती है और दरवाजे पर कांच को बंदूक से शूट करके शॉपिंग करने अंदर जाती है, जबकि विमान में हमारे फिलिप भैया उर्फ Tandy को हम देख सकते हैं। अंदर Tandy विमान के सभी बटन दबाने लगता है और कुछ नया करने की कोशिश कर रहा है। और जब कैरोल स्टोर से बाहर आती है और बताती है कि उसने टकीला की एक बोतल भी लाई है। कैरल के अंदर आने के बाद वह चाहती थी कि Tandy उसे विमान चलाने दे, और तब वह कैरल को बताता है कि इसे चलाना बहुत ही कठिन है। और खुद बटनों के साथ खिलवाड़ करते वक्त Tandy गलती से एक मिसाइल को सड़क पर गिरा देता है और उसे रास्ते में ही वहीं छोड़ देता है। तब कैरल सुझाव देती है कि उन्हें वापस जाकर मिसाइल उठाना चाहिए, और वह यह कहकर जवाब देता है कि वह नहीं जानता है कि मिसाइल को विमान पर वापस कैसे लाना है। तब कैरल उसे याद दिलाती है कि वे अमेरिकी हैं और अगर वे आदमी को चांद पर भेज सकते हैं तो वे गिरी हुई मिसाइल भी उठा सकते हैं। उसकी मोटिवेशनल लाइन सुनकर वह चकित होता है और कैरल की बातों से सहमत होते हुए दोनों एक दूसरे को चूमते हैं और वहां से वे व्हाइट हाउस में आते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि Tandy और कैरल शराब के पूल में नहाते हुए नमक चाटते हैं और अपने पल का आनंद लेते हुए वे व्हाइट हाउस में मस्ती करना जारी रखते हैं, जबकि Tandy अकेला ही हॉकी खेलता है और चीज़ों को अपोनेंट समझते हुए उन्हें बुरी तरह से तोड़ने लगता है। कई बार दोनों बेंजामिन फ्रैंकलिन की मूर्तियों के साथ खेलते हैं और इतना ही नहीं, यह मज़ा तब भी जारी रहता है जब वह अपने सभी बॉल फ्रेंड्स के सामने राष्ट्रपति होकर भाषण भी देता है। दोस्तों के सवालों का जवाब देना जैसे कि वे सच में वह उससे पूछ रहे हैं। वह तब एक सवाल का जवाब देता है जो टक्सन में उसके साथ जो हुआ उसके बारे में उल्लेख करता है। हालांकि Tandy का जवाब यह है कि टक्सन में उसकी पहले भी चलती थी और आज भी चलती है और आगे भी कई सवाल फ्रेंड्स करते हैं जिनका जवाब वह हमेशा देता रहता है। दूसरी तरफ हम कैरल को देखते हैं जो अलग अलग ड्रेस पहनने की कोशिश कर रही है और खुद से ही बातें करते हुए खुद के साथ मजाक कर रही है। बाद में कैरल और Tandy बातें करते हैं और दोनों प्यार करने लगते हैं। बाद में Tandy कैरल के साथ अपने जीवन के बारे में बात करने लगता है कि उन्हें उनका सभी सामान व्हाइट हाउस में लाना चाहिए और इसे ही अपना नया घर बनाना चाहिए। हालांकि कैरल को व्हाइट हाउस में रहना सही नहीं लगता है। तब जल्द ही उनकी बातचीत खत्म हो जाती है और Tandy न चाहते हुए भी सो जाता है, लेकिन कैरल अभी भी जाग रही है, उसके द्वारा बनाई गई तस्वीरों को देख रही है। टक्सन में जो उस पल की यादों को दिखाती है, वह उसे और Tandy को देखते हुए वह उन सभी की एक तस्वीर पर रुकती है और खुद को याद दिलाती है कि जब वे सभी एक साथ थे तो उनके पास कितना अच्छा समय था और वह उन्हें आज भी कितना याद करती है। जिसके बाद वह यादों को सीने से लेकर सो जाती है। अगले सीन में माइक फिर से दिखाई पड़ता है, जबकि वह अंतरिक्ष में अकेला है और महामारी के बाद मानवीय जीवन की तलाश में है, लेकिन दुर्भाग्य से वह किसी को नहीं ढूंढता है और उसके साथ बातचीत करने के लिए उसके नन्हे दोस्त टेरी और नैन्सी नाम वाले दो कीड़े हैं, इसलिए वह उन्हें बताता है कि वह हाथ की लकीरें घिसने जा रहा है।
और अगले सीन में Tandy Carol को आंखों में पट्टी बांधकर कहीं जाने का प्लान बना रहे हैं, जबकि Tandy Carol को उसके पुराने घर में ले जाकर उसे सरप्राइज करता है। एक बार जब वे वहां पहुंचे तो कैरल काफ़ी खुश दिखाई देती है और वो उत्साह से Tandy को अपना घर दिखाने के लगती है। वह उसे उन सभी कमरों में ले जाती है जब उसकी फैमिली थी। रात में कैरल और Tandy बिस्तर पर लेटे होते हैं, तब वह उसे गाल पर चूमती है और उसे वहां लाने के लिए दिल से thank you कहती है। जबकि दोनों की बातों में जब टक्सन में फिर से जाने की बात हुई तो उसका खुशी का पल खराब हो गया। वह उसे याद दिलाता है कि उन लोगों ने उसे रेगिस्तान में मरने के लिए छोड़ दिया था, जबकि वो दोनों आज भी टक्सन गए तो वह मुझे मार देंगे, खासकर गंजा फिलिप। पर कैरल उसे समझाती है कि इस बात को 6 महीने बीत चुके हैं और उन लोगों का गुस्सा भी अब तक ठंडा हो गया होगा। लेकिन फिर भी Tandy फिर से टक्सन जाने के लिए मना करता। अगर वह वहां जाना चाहती है तो वह उसे ले जाएगा, लेकिन वह कभी भी वापस नहीं जाना चाहता। तब परेशान कैरल दूसरी बेडरूम में चली जाती है। दूसरी तरफ माइक अंतरिक्ष में अपने कीड़ों के साथ बातचीत करता है, पर जल्द ही उसे पता चलता है कि उसका एक कीड़ा मर गया है, जिससे वह दुखी होता है। दूसरी ओर फिल और कैरल टक्सन की तरफ निकलते हुए दिखाई देते हैं, जबकि कैरल झपकी लेने जाती है। Tandy कुछ समय बाद वह पास के एक गैस स्टेशन पर टैंक को भरने के लिए रुक जाता है, जबकि Tandy दोस्तों से बातें करते हुए टैंक भरने लगता है। और उधर कैरल दुकान के अंदर आती है। वह एक शर्ट उठाती है और उसे सजाना चाहती है, लेकिन उसकी सजावट में काफ़ी समय लगता है, इसलिए वह उसे रुकने के लिए कहती है। लेकिन Tandy को उसकी आवाज़ सुनाई नहीं देती और वह टैंक को भरने के साथ वह बिना कैरल के चला जाता है, क्योंकि उसे नहीं पता था कि वह स्टोर में है। कैरल जल्दी से बाहर आती है और हवा में शूटिंग शुरू कर देती है, लेकिन Tandy को गोलियों की आवाज़ नहीं सुनाई देती है क्योंकि संगीत तेज़ी से बज रहा होता है और गाने के जैसे ही बंदूक की आवाज़ सुनाई देती है। रात में बाद में फिलिप रोड पर बड़े बड़े संकेत को देखते हुए फिलिप कैरल से पूछता है कि क्या वो कुछ खाना पसंद करेगी, पर उसे कोई जवाब नहीं मिलता है, जिस कारण वह रुक जाता है और उसे देखने जाता है, लेकिन यह देखकर चौंक गया कि कैरल वहां नहीं है, इसलिए वह घबरा जाता है और उसकी तलाश करने के लिए गैस स्टेशन का नाम याद करना शुरू करता है, जबकि उसे सही नाम याद नहीं है, लेकिन वह निश्चित है कि इसका नाम स्पीडी पंप है। जिसके बाद वह उसे ढूंढते हुए रास्ते में उसे कई तरह के स्पीडी पंप दिखते हैं, जिससे वह अब पागल होने लगता है। 2 दिन बाद फिलिप उदास, पूरी तरह से थका हुआ और निराश हो गया है, क्योंकि वह सोचता है कि उसने हमेशा के लिए कैरोल खो दिया है। जिसके बाद वह अपने गंजे दोस्तों के साथ बातचीत करता है। दूसरी ओर माइक भी नैन्सी को एक आखिरी अलविदा कहता है और उसे बाहर छोड़ देता है। रात में फिलिप कैरल के बारे में सोच रहा है और अपने फ्रेंड से बात कर रहा है। तब वह कैरल की ड्राइंग बुक के अंदर देखता है और उसे एक विचार आता है कि वो उसे कहाँ मिल सकती है। वह जितनी जल्दी हो सके टक्सन जाता है और पहले तो खुद में हिम्मत लाता है क्योंकि उसे गंजे फिलिप और दूसरे लोगों से भी मिलना है। जिसके बाद वह गिल्ली सूट पहनकर अपने पुराने घर जाता है, पर वहां पर वह जाते ही उसे उसका घर जला हुआ मिलता है, जिसे देखकर उसे अजीब लगता है क्योंकि वहां पर अब कोई भी नहीं है। घर के अंदर जाने के बाद उसे अपने फैमिली की तस्वीर मिलती है, जिसके बाद रात में वो अकेला बैठा है और सोच रहा है। हमें कैरोल भी दिखाई देती है जो कि फिलिप की राह देख रही है, और अंतरिक्ष में माइक अकेला होता है जिसे मानव जीवन के कोई संकेत नहीं मिलते हैं।
जबकि अब 2 दिन बीत चुके हैं और कैरल अपना सारा वक्त पिकनिक करने की तरह गुजार रही है। वह एक गुब्बारे के बॉय के साथ डांस करती है, तंबाकू और टूथपेस्ट से एक फिलिप तैयार करती है और रात के समय इशारे के लिए फ्लेयरगन चलाने लगती है। और दूसरी ओर फिलिप अपने बॉल फ्रेंड से उसको ढूंढने का प्लान बना रहा है, लेकिन उसका दोस्त भी उसे देखने के अलावा अब कुछ नहीं कर सकता। तभी जली हुई मैगजीन को देखते फिलिप की दिमाग की बत्ती जलती है और वह खूब सारे गुब्बारे फुलाता है और उस पर कैरल के लिए मैसेज लिखता, पर यह आइडिया कुछ खास काम नहीं करता। फिर उसे कुछ ऐसा दिखता है जिसे उसके सस्ते दिमाग की बत्ती फिर से जलती है। जबकि दूसरी ओर कैरल अब फिलिप के कोई आने के संकेत न दिखने के कारण उसका हौसला अब टूटने लगता है और वह निराशा में वहीं पर लेट जाती है। लेकिन तभी वह एक आवाज़ को सुनती है और उसकी ओर दौड़ती है। वह देखती है कि फिलिप ने ट्रेन में एक मैसेज लिखा है कि वह अब टक्सन में है। वह अब इतनी खुश है कि वह अपने चेहरे की मुस्कान नहीं हटा सकती और वह झूम उठती है। इस बीच फिलिप टिचकुले कंपनी का रोडलोरल पर कैरल को मैसेज भेजने लगता है, लेकिन अपने एक फ्रेंड को खोया हुआ पाता है, जबकि वह रोड रोलर के नीचे चला जाता है, जिसे देख फिल अपने दोस्त पर दुखी होता है, जबकि वह अब खुद को दोष देने लगता है यह कहते हुए कि वह अकेले रहने के ही लायक है। उसी समय वह एक कार को उसके पास आता देखता है, लेकिन वह कोई और नहीं है बल्कि कैरल खुद है। तब वह एक दूसरे के लिए दौड़ते हैं और खुशी से गले मिलते हैं। फिर से मिलने के बाद फिलिप कैरल को बताता है कि वह कभी भी उसे किसी तरह से अब खोने वाला नहीं है और अपनी शर्ट उतार देता है और सड़क के बीच में प्यार करते हैं क्योंकि कोई भी उन्हें नहीं देख रहा है। बाद में वे टक्सन में वापस जाते हैं और फिलिप के जले हुए घर में जाते हैं। कैरल मानना है कि उनके दोस्त उनके लिए एक लेटर को छोड़े बिना नहीं जा सकते। तब फिलिप उसे देखकर पता लगा सकता है कि वह उन्हें कितना देखना चाहती थी। तब वह बताती है कि वह दोनों जब स्पीडी पंप पर बिछड़ गए थे तो कैरल ने मान लिया था कि उसे लगा कि फिल ने उसे छोड़ दिया है, लेकिन वह जवाब देता है कि वह अब एक बेहतर आदमी के रूप में बदल गया है। जिसके बाद चड्डी उतारकर फिलिप शैंपेन की बोतल खोलते समय उसे उनके ग्रुप द्वारा लिखा हुआ लेटर मिलता है, जिसमें मेलिसा ने लिखा है कि वह अब मालबू के लिए निकल गए हैं, जबकि कैरल का वह तहे दिल से हमेशा स्वागत करते हैं, लेकिन टैंडी को वह हरगिज वहां आने नहीं देने वाले हैं क्योंकि वह उसे नहीं चाहते हैं। तब अचानक कैरल के आने से वह डर जाता है, जबकि कैरल उसे अकेले नहीं पीने देने वाली है और वह एक बार फिर मिलने का सेलिब्रेशन मनाते हैं, जिस कारण फिलिप वह लेटर चुपके से अपने अंडरवियर में डाल देता है। रात में फिर से वह लेटर को पढ़ता है, जिसमें यह भी लिखा है कि टैंडी कभी भी नहीं बदलने वाला है, जिस कारण वह गुस्से में अब वह मालबू की तरफ निकल पड़ता है, जबकि वो गुस्से में कहता है कि मालबू भी अब उनके लिए सही नहीं है, जिसमें अब वह गंजे फिलिप को मारकर अपनी जगह फिर से हासिल करने वाला है। तभी गंजा फिलिप कार की ऊपर से आता है और उसका गला दबाकर उसे मालबू से दूर रहने के लिए कहता है। तभी फिलिप बौखलाते हुए सपने से जाग जाता है और अब यह सब वह कैरल को बताने वाला है, लेकिन मेलिसा बिस्तर से उठकर उसको गोलियों से भून देती है, जिसके बाद वह फिर जागता है और कैरल को बताता है कि उसे सपनों का डबल डोज मिला है। तब फिलिप उसे यह समझाने की कोशिश करने लगता है कि वो दोनों यहाँ पर काफ़ी खुश हैं, जिसके बाद ना चाहते हुए भी कैरल उसकी बातों से सहमत हो जाती है। जिसके बाद फिलिप अपने बॉल फ्रेंड के पास जाता है और उन्हें कैरल से लेटर छुपाने के लिए पछतावा होते हुए बताता है कि अगर कैरल को सब कुछ बता दिया तो वह उसे वहां लेकर जाएगी। इसके बाद गंजा फिलिप उसे फिर से सताएगा और रेगिस्तान में छोड़ देगा। तभी इस बारे में सोचते हुए उसके दिमाग से एक सस्ता प्लान निकलता है।
जबकि रात में वह आग के पास बैठे हैं, जिसमें टॉड और मेलिसा, गैल, एरिका और गंजा फिलिप भी है, जबकि वे सब मोम के बनाए हुए हैं और फिलिप उनसे बातें कर रहा है। जिसके बाद वह कैरल को उनसे बात करने के लिए कहता है और बातें करते वक्त कैरल भावुक हो जाती है और चली जाती है। बेडरूम में आने के बाद वह कैरल को लेटर के बारे में बताता है, जिसमें वह बताता है कि वह लोग अब मालबू में रहने गए हैं और वह लोग उसे वहां पर कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकते, जबकि कैरल उसे सब कुछ छुपाने के लिए डांटने लगती है और अब फिलिप को ना चाहते हुए भी कैरल की बात माननी पड़ती है, जिसे सेलिब्रेट करने के लिए फिलिप और कैरल दोनों टल्ली होने तक पीटे हैं, खासकर कैरल जो फिलिप के कहने से इनकार नहीं करती। रात का हैंगओवर उतरते समय कैरल देखती है कि वह लॉस एंजलिस की तरफ बढ़ रहे हैं, जिस कारण वो तुरंत फिलिप से मिलने जाती है और उसे पता चलता है कि वह कैलिफोर्निया के बीच पर कुछ समय के लिए टाइम स्पेंड करेंगे, पर वहां पर जाने के बाद उन्हें विशाल मछलियां बाहर की ओर मरी हुई दिखाई पड़ती हैं, जिससे फिलिप निराश हो जाता है, जबकि वह कैरल को दुनिया की किसी भी जगह पर ले जाने के लिए तैयार है, लेकिन कैरल सिर्फ अपने दोस्तों के साथ एक बार फिर से रहना चाहती है और अब फिलिप को ना चाहते हुए भी मालबू में जाना पड़ता है, जिसके बाद दोनों जाते ही उनकी जासूसी करने के लिए गिल्ली सूट पहनकर ग्रुप को देखने लगते हैं, जबकि सब लोग गाना गाते हुए मस्ती कर रहे हैं, पर वह दोनों एक नए आदमी को देखते हुए हैरान है कि यह अब कौन है, और कैरल जल्दी से जाने का फैसला करती है और फिलिप को रिलैक्स रहने को कहती है, जबकि कैरल उससे वादा करती है कि वो सब संभाल लेगी। कैरल जैसे ही अचानक वहां पर प्रकट होती है, तब डरकर नया आदमी गॉर्डन, जिसे दिल दौरा पड़ने से वही गिर जाता है, जबकि सब लोग उसे जगाने की कोशिश करते हैं और फिलिप यह सब सदमे में देख रहा है। और इसी के साथ एपिसोड 1 और 2 खत्म होती है। अगर हो सके तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you.